नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं CUET PATHSHALA, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हम लोग लगातार 2023 CUET के थ्रू अलग-अलग विश्वविद्यालयों में प्रवेश से संबंधित गड़बड़ियां देख रहे हैं। आज एक आर्टिकल मिला जो न्यूज़ 18 का है और उसमें ये हेडलाइन है, DU के पीजी Admission में हुआ बड़ा गड़बड़ झाला, छात्रों को कॉलेज और डिपार्टमेंट अलॉट कर 48 आवर्स में छीन लिया गया। वैसे मैं आपको बता दूं कि इस तरीके की प्रॉब्लम्स कुछ और विश्वविद्यालयों में भी हैं, वो बात अलग है कि वो मीडिया में नहीं गई। अब भाई DU की कुछ कमियां ऐसी होती हैं जो कि भाई न्यूज़ वाले चाहते हैं कि जल्द से उन्हें पता चले और वो लोग उसको मीडिया में छाप दें, और नहीं तो कभी न्यूज़ 18 अगर मुझसे मिले तो मैं इनको और भी यूनिवर्सिटीज़ के इससे बड़े-बड़े, अ, जो प्रॉब्लम्स हैं इनके लिए तो गड़बड़ झाला है, मैं उसको सीधे घोटाला ही बोल सकता हूँ, मैं उन्हें दे सकता हूँ। बाय the way, इस वीडियो को थोड़ा सा हम लोग आगे बढ़ाते हैं और पढ़ते हैं कि इस पूरे मा-, मामले में हुआ क्या है। हुआ ये है, Delhi University यानी DU के पिछले 3 दिन, अ, पोस्ट प्रोग्राम के Admission में हिस्सा लेने वाले सैकड़ों छात्र की नींद उड़ी हुई है। इन छात्रों का आरोप है कि Delhi University ने 17 अगस्त को अपनी पहली कट ऑफ लिस्ट में अलग-अलग विषय के लिए डिपार्टमेंट और कॉलेज आवंटित किए गए थे, जिसे अब रद्द किया जा रहा है। छात्रों का आरोप है कि 19 अगस्त को सुबह 10 बजे के बाद से ही मेल और मैसेज के द्वारा सीट अलॉटमेंट रद्द करने की सूचना दी जा रही है। कुछ छात्रों की यह भी शिकायत है कि उनका मेरिट लिस्ट में हाई मार्क्स होने के बाद भी अभी तक सीट अलॉटमेंट नहीं किया गया। बता दें कि दिल्ली के लॉ डिपार्टमेंट से भी इस तरह की शिकायतें लगातार आ रही हैं। कई छात्रों ने न्यूज़ 18 को बताया कि उनका फीस जमा होने कराने के बाद भी अलॉटमेंट रद्द किया गया। ठीक है, बता दें कि Delhi University में पीजी प्रोग्राम्स के Admission में इस बार ओपन कट ऑफ लिस्ट नहीं निकला है। Open cut off list I hope आप समझ रहे होंगे। इस कारण छात्रों में धांधली की आशंका से इनकार नहीं किया गया है। हालांकि तेईस अगस्त को छात्रों के द्वारा विरोध प्रदर्शन के बाद यूनिवर्सिटी प्रशासन ने एक नोटिफिकेशन निकालकर छात्रों का आश्वासन दिया है कि जिन छात्रों का सीट अलॉटमेंट के बाद रिजेक्शन किया गया है उनको यूनिवर्सिटी दूसरे राउंड के कट ऑफ लिस्ट में विचार किया जाएगा। <laughs> विचार किया जाएगा वह। लेकिन DU का नियम यह है कि जिन छात्रों का रिजेक्शन हुआ है उनको अगले लिस्ट से कंसिडर नहीं किया जाएगा, तो फिर DU प्रशासन के आश्वासन का कितना भरोसा करें। Delhi University में क्या हो रहा है, डी, अ, DU management के इस फैसले के बाद छात्रों के परिजन भी परेशान हो रहे हैं। बिहार, यूपी, राजस्थान समेत कई राज्यों के आए छात्र और उनके परिजन DU campus के अंदर बाहर दौड़ लगा रहे हैं।
आपको बता दें कि देश में पीजी के दाखिले के लिए कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट यानी CUET PG के टेस्ट आयोजन नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जो कि खतरनाक वाली एजेंसी है, मैं क्या ही बोलूँ, एनटीए कराई है। इस एग्ज़ाम का रिजल्ट पिछले महीने 20 जुलाई को जारी किया गया था, जुलाई, अगस्त, सितंबर। इस रिजल्ट के आधार पर ही देश में अलग अलग विश्वविद्यालय में दाखिला हुआ। ठीक है, छात्रों ने DU प्रशासन पर लगाया आरोप। पोस्ट ग्रेजुएशन प्रोग्राम के पॉलिटिकल साइंस विषय में अप्लाई करने वाले छात्र सोहब अग्रवाल न्यूज़ 18 हिंदी से बातचीत में कहते हैं, इस साल Delhi University में पीजी के admission central university, university entrance test के आधार पर हो रहा है। रिजल्ट आने के बाद मैंने DU के पॉलिटिकल साइंस डिपार्टमेंट में अप्लाई किया था। DU ने इस बार कट ऑफ नहीं निकाला और कहा कि उनको C S A S P G portal पर अपनी प्रेफरेंस भरनी है, यानी जो उनका ऑफिशियल पोर्टल है, यानी कॉलेज के पहले और दूसरे और तीसरे नंबर पर प्रेफरेंस साइट दें। आपको मार्क्स के आधार पर आपको डिपार्टमेंट और कॉलेज अलॉट किया कर दिया जाएगा। पहली प्राथमिकता department of political science north campus allot कर दी गई। सीट अलॉटमेंट के बाद एक्सेप्ट और रिजेक्शन करना होता है, मैंने एक्सेप्ट कर लिया। अच्छा, आगे कहानी इसमें नहीं है। अग्रवाल कहते हैं, अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस शुरू हुआ। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के आधार पर मेरा अलॉटमेंट रिजेक्शन कर दिया गया और कहा गया कि आपका रिजेक्शन फेल हो गया। उन्होंने रिजेक्शन का वजह आधार नंबर चा-, आधार, आधार नंबर 4 बताया। अच्छा, उसमें शायद कोई पॉइंट होगा। आपको बता दें कि चौथा आधार यह है कि आपसे पूछा गया, आपके अपने सही समय पर जवाब नहीं दिया। अच्छा, उनसे कुछ पूछा गया, जबकि जो उनका पोर्टल है, हम लोगों में से किसी प्रकार का कोई संपर्क नहीं किया गया, ना ही पोर्टल पर रिजेक्शन के बारे में लिखा गया। वाह भाई वाह। अग्रवाल आगे कहते हैं, इसके बाद हम लोग लगभग 200 छात्र ने एक ग्रुप बनाकर DU प्रशासन को मेल किया। DU प्रशासन ने हमारे मेल का कोई जवाब नहीं दिया, तो हम लोग 21 अगस्त को उसके बारे में शिकायत की। हम लोगों की शिकायत के बाद DU प्रशासन ने कहा कि दूसरे कट ऑफ लिस्ट में आप लोगों को विचार किया जाएगा। जबकि किसी छात्र का आवेदन एक बार रिजेक्ट कर दिया जाता है तो उसको आगे एडमिशन प्रोसेस में विचार लायक नहीं समझा जाता है। 25 अगस्त को दूसरी लिस्ट निकलने वाली है। ऐसे में हम लोग को डर लगता लग रहा है, सता रहा होगा, जबकि मार्क्स के आधार पर अभी भी हम लोग को डिपार्टमेंट और कॉलेज मिल जाना चाहिए था। ये देखो DU की पूरी कहानी है, बड़ा गंभीर समस्या है। और ये समस्या पे ऑलरेडी मैं बात करता रहता हूँ, आप मेरे वीडियोस देखना, मैं बताया हूँ कि कैसे, अ, शिक्षा में गड़बड़ियाँ हो रही हैं, पॉलिटिकल पार्टी को कैसे बस राजनीति करना है, शिक्षा पे विचार नहीं करना है। आप लोग के क्या विचार हैं? आप लोग को किस विश्वविद्यालय से संबंधित ऐसी समस्याओं की, अ, उलझने हैं या प्र-, अ, समस्याएं सता रही हैं? आपको क्या लगता है ऐसा कौन-कौन सा और विश्वविद्यालय है जो ऐसे गड़बड़ झाला कर रहे हैं? ये न्यूज़ ने ऐसे गड़बड़ झाला वर्ड इसलिए यूज किया है कि कल को DU इन पे केस ना कर दे।
बहरहाल आप लोग ज़रूर बताइएगा और चैनल से जुड़े रहिए। इसमें एक लाइन मुझे अच्छी लगी जो 200 स्टूडेंट्स की ग्रुपिंग वाली बात की गई है। मैं चाहूँगा कि आप लोग इस ग्रुप मेरे सोशल मीडिया से जुड़ें, क्योंकि ऐसे 200 स्टूडेंट्स तो मैं भी चाहता हूँ कि कुछ ग्रुप बनाएं और कुछ यूनिवर्सिटीज़ की वाट लगाएं। वाट लगाने का मतलब ये है कि जो बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं, जिनके पोर्टल्स अभी तक एक्टिवेट नहीं हुए हैं, जो ठीक से अपना कट ऑफ नहीं निकाल रहे हैं, जो लगातार गड़बड़ी कर रहे हैं। भाई आप लोग को तो मैं बार बार बोलता हूँ चुप मत रहो, चुप रहोगे तो देखो यही होगा, देख रहे हो, पता चला कि Admission दे के Admission अगर वापस ले ले कोई तो ये तो बहुत बड़ा एक तरह से स्कैम लाइक है ना। तो वही है, आप लोग यूनिटी बनाएं, साथ बने रहें। एटलीस्ट मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि कम से कम ऑनलाइन बेसिस पे बस मेल नहीं, हम लोग इनसे ऑफलाइन में मुलाकात करें। समझ रहे हो मेरी बात? तो मुस्कुराते रहे, बहुत सारी शुभकामनाएं। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे। ठीक है, बहुत सारी शुभकामनाएं। इस चैनल के, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है हॉस्टल वाला, उसे ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि हम लोग हॉस्टल प्रोवाइड कराने वाले हैं। बाकी हमारे यहाँ टेन डेज से Admission प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा मिशन 24 के लिए। आपके कोई भी छोटे भाई बहन उसे रिकमेंड कर सकते हैं। हर हर महादेव, मुस्कुराते रहे, बहुत सारी शुभकामनाएं।